हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका इंग्लिश कंपेनियन। तो आज एक नए वीडियो में आपका बहुत ही ज़्यादा welcome है। और फर्स्ट वीडियो आपने जिस तरीके से वॉच किया है, और आज मैं आपके सामने लेके आया हूं एक एक्सरसाइज, एक नई एक्सरसाइज है जिसमें हम लोग एक नए तरीके के पैसेज को देखेंगे और इसमें कुछ वर्ड पावर को सीखेंगे और इसके कुछ जो ग्रामर के रूल्स हैं उसके भी बारे में हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। तो जैसा कि मैंने पहले वीडियो में भी कहा था, ये उन बच्चों के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है जो क्लास टेंथ में या क्लास ट्वेल्थ में पढ़ रहा हूँ, और ये वीडियो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट होने वाला है जो अपनी कम्युनिकेशन को अच्छा बनाना चाहते हैं, बेहतर बनाना चाहते हैं, ठीक है, अपनी कम्युनिकेशन को एकदम फ्लुएंट करना चाहते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग आ, कुछ आ, में इंपॉर्टेंट वर्ड देखेंगे और ये जो ट्रांसलेशन है ना वो क्लास टेंथ क्लास ट्वेल्थ में अलग अलग नंबर के आता है। जैसे क्लास टेंथ में जो आता है फोर मार्क्स का आता है, या क्लास ट्वेल्थ में सिक्स या टेन मार्क्स का ये ट्रांसलेशन आता है। और ट्रांसलेशन अगर आपको आ गया ना तो आपको इंग्लिश बोलने भी आ जाएगा, ठीक है। ये चीजें आप माइंड में रखें कि हमें सबसे पहले अपने ग्रामर पोर्शन को सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग करना है और अपने वोकैब को इंप्रूव करना है। तो चलिए ज्यादा टाइम को स्पेंड ना करते हुए इस वीडियो को हम लोग यहाँ पे शुरू करते हैं कि इसे हम किस तरीके से यहाँ पे ट्रांसलेट करेंगे। हम बात करें सबसे पहले सेंटेंस की, तो ईश्वर ने हमारे लिए चांद बनाया है। अब यहाँ देखिए चांद बनाया है में हम लोग हेल्पिंग वर्ब जो होता है हैज का और वर्ब की जो होती है थर्ड फॉर्म यूज करते हैं। तो ईश्वर ने, तो यहाँ पे ईश्वर को हम क्या लिखेंगे, गॉड लिखेंगे, यहाँ पे गॉड हो जाएगा। अब helping verb has, God has, देखिए बनाने का हम लोग यहाँ पे मेड जो होता है थर्ड फॉर्म हो गया, तो गॉड हैज मेड क्या बनाया है, the moon, चांद बनाया है, the moon. अब किसके लिए बनाया है, हमारे लिए, यानी फॉर, यहाँ पे फॉर अस, अस होता है हमारे लिए यहाँ, ठीक है, यानी हमारे लिए अस हो जाएगा, फॉर अस यानी हमारे लिए। आपका एक सेंटेंस ये कंप्लीट हो जाता है। अगर हम दूसरे सेंटेंस की बात करें तो उसने सूर्य बनाया। किसने सूर्य बनाया भाई, गॉड ने बनाया। तो ही यानी उसने के लिए हम यहाँ पे लिख देंगे ही। सेम यहाँ पे भी आपका past perfect tense, sorry present perfect tense है, तो he has आपका मेड, he has made क्या बनाया, सूर्य बनाया, यानी सन को बनाया, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पे एक आपका ये सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। आदमी घर बनाता है, तो आदमी घर बनाता है, ये जो टेंस है ना आपका, ये सेंटेंस है, ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे मैन जो होगा ना आपके सब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे मैन मैन बनाने का यहाँ पे मेक्स होगा। आपको पता है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में वर्ब की अगर सिंपल देखिए अगर सब्जेक्ट अगर आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में यस या ईएस लग जाता, ठीक है। तो यहाँ मेक्स हो जाएगा, क्या बनाया, मेक्स हाउस यानी घर, यानी या आदमी ने घर बना, आदमी घर बनाता है, तो यानी यहाँ पे हाउसेस लिख देंगे तभी ठीक है, या हाउस भी रहने दें तो हाउसेस मतलब कई घर बनाता है, तो यहाँ पे हाउसेस हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ आप देखिए आदमी ने कंप्यूटर तथा परमाणु बम बनाया है, सेम यहाँ पे फिर से आ गया आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस आ गया। सेम यहाँ पे हो जाएगा आपका मैन, यहाँ पे लिख देंगे मैन हैज, ठीक है। यहाँ पे थर्ड फॉर्म लगा देंगे बनाने का, मेड हो जाएगा, क्या बनाया, कंप्यूटर बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग कंप्यूटर लिख देंगे, कंप्यूटर एंड क्या बनाया भाई, एटॉमिक बम, यानी या परमाणु बम को हम लोग बोलते हैं एटॉमिक बम हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका एटॉमिक बम, ये आपका एटॉमिक बम बनाया, ठीक। बट यहां देख रहे होंगे परंतु, यानी बट यहां लिख देंगे हम, परंतु को लिखेंगे बट मैन, यहां पे हो जाएगा मैन, यानी आदमी एक भी फूल नहीं बना सकता है, आदमी एक भी फूल नहीं बना सकता, बट मैन can not हो जाएगा, can not. अब यहाँ पे फिर से आपका हो जाएगा बनाने का हो जाएगा क्या, मेक हो जाएगा। यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे मेक ए फ्लावर, ठीक है, यहाँ पे मेक ए फ्लावर हो जाएगा, ये आपका फुल स्टॉप हो जाएगा। अब यहाँ पे लास्ट जो है आपका सेंटेंस, हमें ईश्वर की पूजा करनी चाहिए, तो हमें ईश्वर की पूजा करनी चाहिए, तो हमें यानी वी चाहिए, देखिए यहाँ पे फिर से आ गया तो शुड का प्रयोग हो जाएगा, ठीक है। तो we should पूजा करने को होता है वर्शिप होता है, ठीक है, वर्शिप होगा आपका पूजा करना, वर्शिप किसका पूजा करना चाहिए, गॉड का। इस तरीके से आपका ये सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो I think आपको इसमें आ, समझ में आया होगा कि हम इसे किस तरीके से बनाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो चलें यहाँ पे देखते हैं क्या क्या आपने यहाँ पे वर्ड आस यहाँ पे सीखा। तो यहाँ पे गॉड, ठीक है, ईश्वर, चांद का आपने देखा मून होता है, ठीक है। हमारे लिए क्या हो जाएगा फॉर अस, उसने के लिए हमने यहाँ पे ही का यूज किया, सन मीन्स सूरज है, ठीक है। अब यहाँ पे कंप्यूटर, ठीक है, परमाणु बम को हम लोग एटॉमिक यहाँ पे बम बोलते हैं, ठीक है। परंतु का हमने देखा बट लिखा यहाँ पे, ठीक है। फूल का फ्लावर होता है और ठीक है, यहाँ पे पूजा करना या करनी का हो जाएगा वर्शिप, आपने यहाँ पे देख लिया।
तो इस तरीके से आपने इस आज के एक्सरसाइज में भी आपने कुछ वर्ड सीखा जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप अपने वर्ड पावर को अच्छे से स्ट्रॉन्ग करें, जो कि आपको कम्युनिकेशन करने में कोई हेजिटेशन न हो। तो I hope, मुझे उम्मीद है आप इस वीडियो को आप इंजॉय करके आपने सीखा, कुछ वर्ड पावर भी सीखा। अगर आप इस तरीके से सच में अगर आप इससे प्रैक्टिस कर रहे हो, अगर आप एवरीडे दो से तीन मिनट निकाल कर अगर इससे सिर्फ आप देख ले रहे हो, अगर प्रैक्टिस कर रहे हो, तो डेफिनेटली आपका इंग्लिश की प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी, ठीक है, विद इन वन मंथ के अंदर, अगर आप इसे डेली फॉलो करते हो तो। तो अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अपने फ्रेंड में जरूर शेयर करें, ठीक है। और अगर इस चैनल से आपने नहीं जुड़ा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप तक आसानी से मिल जाए। तो मिलते हैं इसी तरीके के एक नए इंग्लिश के पैसेज में, जिसमें हम लोग कुछ अपने ग्रामर के रूल्स और कुछ वोकैब को सीखेंगे। तो thanks for watching.